माइक्रोब को आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी बोल सकते हो। इनमें आप बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, कुछ छोटे प्रोटिस्ट या उन सारे ऑर्गेनिज्म को काउंट कर सकते हो जो आप अपनी नेकेड आईज से नहीं देख सकते। मतलब ये जो माइक्रोब है ना, हमारे लिए कैसे बेनिफिशियल है, क्योंकि हम भाई सेल्फिश आदमी है, हमको तो इस बात से मतलब है हमको कैसे हेल्प कर सकते हैं। दूध को पहले तो गर्म करते थे, दही जमाने में सबसे पहले याद करो मम्मी क्या करती थी, पहले दूध को गर्म करती हैं, गर्म करने के बाद फिर उसको ठंडा करेंगी। अगर गर्म दूध में ही आपने जामन डाल दिया, मतलब वो इनोकुलम डाल दिया, तो वो दूध फट जाता था। हेलो प्यारे बच्चों, मैं परमवीर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं sankalp भारत के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज के इस mind map सेशन में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा microbes in human welfare chapter को। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हर बार आपको दो क्वेश्चन दो क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे और जो चीजें मैं आपको यहाँ पे आपसे समझाऊंगा, आज जो समझाऊंगा, छोटी छोटी चीजों पे थोड़ा सा गौर करना, आपके वो क्वेश्चन बिल्कुल नहीं रुकेंगे, आपके हक में ही रहेंगे वो क्वेश्चंस के आंसर। ठीक है, आप जरूर उनको सही करके आओगे। शुरुआत करते हैं बिना देरी किए हुए चैप्टर को। तो आपका चैप्टर है MICROBES IN HUMAN WELFARE. सबसे पहले समझ लेते हैं हम ये माइक्रोब बोल किसको रहे हैं, ये माइक्रोब है क्या। एक्चुअली में माइक्रोब को आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी बोल सकते हो। इनमें आप बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, कुछ छोटे प्रोटिस्ट या उन सारे ऑर्गेनिज्म को काउंट कर सकते हो जो आप अपनी नेकेड आईज से नहीं देख सकते। मतलब वो ऑर्गेनिज्म जिनको देखने के लिए हमको माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ेगी, उन ऑर्गेनिज्म को आप क्या बोलोगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। नाम से ही समझ में आ रहा है, इनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलो या आप अपनी सुविधा अनुसार माइक्रोब बोल दो, है ना। माइक्रो ऑर्गेनिज्म बड़ा शब्द लग रहा है, छोटा सा बोलो इनको माइक्रोब, आप इनको माइक्रोब भी बोल सकते हो। अगली जो बात निकल के आती है कि ये माइक्रोब सर मिलेंगे कहां, तो बच्चों माइक्रोब्स आपको कॉस्मोपॉलिटन नेचर शो करके देते हैं। मतलब कॉस्मोपॉलिटन का मतलब क्या हुआ बेटा, कॉस्मोपॉलिटन का मतलब हो गया सर्वव्यापी। आपको जो माइक्रोब मिलेंगे ना बेटा, हर जगह मिल जाएंगे, सर्वव्यापी। मतलब वो जमीन में भी, सॉइल में भी मिल जाएंगे, वो एयर में भी मिलेंगे, वो वाटर में भी मिलेंगे, राइट। सो कॉल्ड कॉस्मोपॉलिटन, सर्वव्यापी, हर जगह आपको व्याप्त मिल जाएंगे वो, राइट। और ये बिलोंग करते हैं डाइवर्स ग्रुप से। आप मैंने जैसा कि मैंने बताया, वायरस भी हो सकते हैं, बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, साइनोबैक्टीरिया भी हो सकता है, फंगस भी हो सकते हैं, ये प्रोटोजोन्स भी हो सकते हैं। मतलब वो सारे ऑर्गेनिज्म जिनको आप नेकेड आई से, नंगी आंखों से नहीं देख सकते, राइट, वो सारे के सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहलाएंगे और वो डाइवर्स ग्रुप से बिलोंग करते हैं, राइट। अब मेन मुद्दे की बात पे आते हैं कि ये जो माइक्रोब है ना, हमारे लिए कैसे बेनिफिशियल है, क्योंकि हम भाई सेल्फिश आदमी है, हमको तो इस बात से मतलब है हमको कैसे हेल्प कर सकते हैं, ये हमारे नौकर किस किस तरीके से बन सकते हैं, है ना। चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो माइक्रोब सबसे पहले आप देखोगे हाउस होल्ड प्रोडक्ट में काफी ज्यादा यूज होते हैं। आपने बचपन से जो दही खाया है ना बेटा, उस दही को बनाने में माइक्रोब इन्वॉल्व है।
और उन पर्टिकुलर माइक्रोब को लैब बोलते हैं। ऑर्डर में चलो उनकी बात समझते हैं। तो जब आप बात करते हो कर्ड फॉर्मेशन की, दही बनाने की, तो उसमें आप क्या देखोगे, एक specific group of bacteria involve है, that is called lab lactic acid bacteria. क्या बोलोगे बेटा इनको? Lactic acid bacteria. आप दही बनाने की प्रोसेस में देखते भी क्या हो कि आप क्या करते हो, मिल्क लेते हो और उसमें थोड़ा सा याद करो अपनी अपनी भाषा में क्या बोलते हैं, कमेंट सेक्शन में जरा मेरे को बताओ आप अपनी भाषा में उसको क्या बोलते हो। हमारे यहाँ जामन बोलते थे, जामन मतलब जब दूध हमने लिया, दूध को पहले तो गर्म करते थे। दही जमाने में सबसे पहले याद करो मम्मी क्या करती थी, पहले दूध को गर्म करती हैं, गर्म करने के बाद फिर उसको ठंडा करेंगी। अगर गर्म दूध में ही आपने जामन डाल दिया, मतलब वो इनोकुलम डाल दिया, तो वो दूध फट जाता था, राइट। क्योंकि उसमें जो इन्वॉल्व बैक्टीरिया थे, उसमें जो इनोकुलम में जो आप डाल रहे हो, थोड़ा सा दही अलग से डाल रहे हो, उसमें जो बैक्टीरिया है, दूध बहुत गर्म है, वो सारे बैक्टीरिया मर गए, राइट। तो आपने जब दूध गर्म किया उसके बाद उसको पहले ठंडा करोगे, जब वो दूध थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, उसका टेम्परेचर जो ऑप्टिमम टेम्परेचर पे आ जाएगा, तब आप उसमें क्या डालते हो, थोड़ा सा दही डालते हो, उसको इनोकुलम बोलते हैं। अपनी अपनी रीजन, रीजनल लैंग्वेज में उसको अलग अलग बोलते हैं। अगर आपको नहीं पता अपने घर में पूछो जरा क्या बोलते हैं उसको। नॉर्मली यूपी वाले एरिया में, ये मथुरा वाले एरिया में आप देखोगे इसको जामन बोलते हैं ना, जमाने वाला जो जामन बोलते हैं, राइट। तो आपने दूध को ठंडा करके उसमें क्या डाल दिया, इनोकुलम डाल दिया, थोड़ा सा अलग से हल्का सा दही डाल दिया, राइट। इसी को आप क्या बोल रहे हो बेटा, इनोकुलम बोल रहे हो। और अब आप क्या देखोगे इसमें, जैसे आपने इनोकुलम डाला, उसमें लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया थे, वो जाएंगे और वो क्या करेंगे, प्रोड्यूस करेंगे एसिड। कौन सा एसिड, लैक्टिक एसिड। और वो मिल्क को क्या कर देंगे, पार्शियली डाइजेस्ट। याद रखना बेटा, मैंने यहां पे क्या लिखा हुआ है, पार्शियली डाइजेस्ट लिखा है। मैंने क्या लिखा है यहां पे, पार्शियली डाइजेस्ट। मिल्क को क्या कर रहे हैं बेटा, पार्शियली डाइजेस्ट। और पार्शियली डाइजेस्ट करने के बाद आपके सामने क्या आ गया, दूध का आपने दही बना दिया है ना। अब अक्सर आपने सुना होगा दिमाग का दही मत कर, है ना, बहुत ही लैंग्वेज, लेमन लैंग्वेज में बोलते नहीं है। सोच के देखो क्या दिमाग में लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया हो सकता है? नहीं बेटा, वो पॉसिबल ही नहीं है। वो दूध में हो सकता है, दूध का दही बनाने के लिए। चलो अच्छा, अब ये जो आपके सामने ये जो कर्ड बन के आया, ये जो दही बन के आया, इसमें कुछ एडिशनल प्रॉपर्टी भी ऐड हो जाती है। जैसे आप देखोगे इसमें विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल इंक्रीज हो जाएगा, यहाँ पे विटामिन बी ट्वेल्व का अमाउंट बढ़ जाएगा। मिल्क में विटामिन बी ट्वेल्व नहीं है, मगर लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया ने इसमें क्या ऐड कर दिया बेटा, उसने ऐड कर दिया विटामिन बी ट्वेल्व। और आप जब दही खाओगे तो ये आपके गट की, आपके जो इंटेस्टाइन है उसकी हेल्थ को भी मेंटेन करके रखते हैं, राइट। आपके गट में जो अदर डिसीज कॉजिंग माइक्रोब है उनको भी सप्रेस कर देते हैं, अपना नंबर मेंटेन रखते हैं मगर उनको क्या कर देंगे, सप्रेस कर देंगे, उनके नंबर को कम कर देंगे। दूसरा आप देखोगे प्रोबायोटिक्स होते हैं। प्रोबायोटिक्स जैसे आपने मार्केट में देखा होगा याकृति के नाम से एक प्रोबायोटिक आता है, वो क्या करते होते हैं, वो भी एक्चुअली फूड मटेरियल ही होते हैं और वो आपके गट को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। आपके नीट में कई बार क्वेश्चन आ चुका है इस वाले पार्ट से, थोड़ा सा ध्यान से देख लेना कि जो प्रोबायोटिक है वो फूड मटेरियल है, वो क्या करते हैं, गट को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। आगे समझते हैं कि आप देखोगे कुछ फर्मेंटेड प्रोडक्ट भी होते हैं। हाउस होल्ड प्रोडक्ट में आप देखोगे फर्मेंटेड प्रोडक्ट भी होते हैं। और फर्मेंटेशन दो तरीके से करते हैं, एक लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होता है और एक दूसरा अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होता है जिसमें एथेनॉल बनता है।
लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होगा तो उसमें याद करो कभी भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनेगा। लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन हमारी मसल्स में भी होता है जब हम दौड़ते हैं, राइट, मगर वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस नहीं होती। वो लैक्टिक एसिड तीन कार्बन का ही पायरुविक एसिड है, वो लैक्टिक एसिड में तीन कार्बन के लैक्टिक एसिड में ही बदल जाता है, राइट। तो इसमें आप क्या देखोगे, कोई कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस नहीं होती। जबकि एथेनॉल फॉर्मेशन जब हम करते हैं, जब अल्कोहलिक फर्मेंटेशन काम करती है, वहां पे याद रखना कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी और वो कार्बन डाइऑक्साइड जिस फूड मटेरियल में बन रही है उसको पफी कर देगी। जैसे आप सोच के देखो, जब आपका जो आटा होता है ना, आप आटे को थोड़े दिन के लिए, मतलब आपने आटा माड़ा और उसको छोड़ दिया एक दिन के लिए, दूसरे दिन देखोगे वो एकदम फट जाता है, पफी पफी हो जाता है। वो क्यों हो रहा है? Because of carbon dioxide. उसमें जो बैक्टीरिया थे उन्होंने उसको उन्होंने वहां पे अपनी ग्रोथ को बढ़ाया और वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। एनारोबिकली उन्होंने ग्रो किया, राइट, और कार्बन डाइऑक्साइड खूब सारी प्रोड्यूस कर दी, जिससे वो पफी पफी सा हो गया। इवन ब्रेड बनाने में भी ये प्रोसेस इन्वॉल्व होती है, आगे बात करते हैं। तो ये तो मैंने पहले फर्मेंटेशन का बताया कि लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन और एथेनॉल फर्मेंटेशन होती है। अब आप फर्मेंटेड इन प्रोसेस से बनने वाले कुछ उनके भी बात करो, कौन कौन से फूड आइटम होते हैं। जैसे इडली की बात करोगे या डोसा की बात करोगे तो आप क्या देखते हो, यहाँ पे बैक्टीरिया के थ्रू हम जो आटा होता है उसको क्या करते हैं, फर्मेंट करते हैं। तो आप क्या बोल रहे हो यहाँ पे, fermented, fermentation of dough by bacteria, ठीक है। आप यहाँ पे बेकर्स यीस्ट की बात करते हो, यीस्ट की बात करते हो, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी की बात करते हो, जो कि ब्रेड बनाने में इन्वॉल्व है, ये भी, इसमें भी फर्मेंटेशन की प्रोसेस इन्वॉल्व है। पफीनेस जहां पे भी आ रही है याद रखना वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है, and that puffiness is because of carbon dioxide. Is it clear? आप यहाँ पे कुछ फर्मेंटेड फिश और फर्मेंटेड बैम्बू को भी देखते हो, हो सकता है आपने ना खाया हो, कई कई एरियाज में आप देखोगे फर्मेंटेड फिश जो रीजनल, जो कोस्टल एरिया होता है वहां पे आप देखोगे फर्मेंटेड फिश और फर्मेंटेड बैम्बू भी मिलेंगे। एक ताड़ी आपने नाम सुना है, एक रीजनल ड्रिंक है, सस्ते नशे बोलते हैं इसको, है ना, क्या बोलते हैं, सस्ते नशे, टोडी। गांव वगैरह में आपने क्या देखा होगा कि जो पाम के ट्री होते हैं ना, पाम के ट्री पे वो क्या करते हैं, कट मारते हैं और वहां पे एक ढक्कन या डब्बा लगा देते हैं जिसमें वो उसका सेप, प्लांट का सेप आता रहता है और फिर उसमें फर्मेंटेशन की प्रोसेस के बाद वो थोड़ा सा अल्कोहलिक हो जाता है, है ना। फिर उससे, फिर उसको ड्रिंक करने के बाद दूसरे प्लेनेट की हमको याद आने लगती है ना, तो इसको हम बोलते हैं टोडी। टोडी क्या है भाई, ये एक ड्रिंक है from sap of palm tree. ये पाम ट्री की, पाम ट्री से निकाले हुए सेप का फर्मेंटेड प्रोडक्ट है, राइट। आगे एक और बात करते हैं चीज। चीज का मुझे लगता है काफी लोगों ने चीज के बारे में तो सुना होगा, खाया भी होगा। चीज की अगर आप बात करोगे, ये बैक्टीरिया और फंजाई इसमें इन्वॉल्व माइक्रोब होते हैं, राइट। अगर आप बोलो क्या यहाँ पे प्रोटोजोआ इन्वॉल्व है, नहीं, यहाँ पे बैक्टीरिया इन्वॉल्व है या फिर फंगस इन्वॉल्व है। और कौन बैक्टीरिया इन्वॉल्व है या कौन फंगस इन्वॉल्व है, इसके बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट स्विस चीज के टाइप होते हैं, Swiss cheese and so on, Roquefort cheese, कई सारे टाइप के चीज भी आप देखने को मिलेंगे। देखो इसकी प्रोसेस में क्या करते हो, देखो चीज भी आप किससे बना रहे हो बेटा, मिल्क से ही बना रहे हो। मिल्क में एक प्रोटीन होती है that is called casein protein, और जब वो केसीन प्रोटीन डीनेचर हो जाए, तो केसिन प्रोटीन एक्चुअली पकड़ने का काम करती है एक साइड वाटर को, एक साइड फैट को। वाटर और फैट को वो क्या करती है बेटा, पकड़ के रखती है, राइट। वाटर और फैट को उसने पकड़ के रखा हुआ है, मगर जब वो खुद डाइजेस्ट हो गई, जब वो खुद डीनेचर हो गई, तो वो वाटर को अलग कर देगी और इस फैट को अलग कर देगी, छोड़ देगी, राइट। उसने छोड़ दिया और जैसे ही वो छोड़ दिया तो पानी अलग हो जाता है और वो फैट जो होता है वो मिल्क में वो अलग हो जाता है। फिर आप क्या करोगे, पानी को हटा दोगे। देखो वही प्रोसेस लिखी हुई है कि आपके पास मिल्क है, आपने उसमें डीनेचर कर दिया प्रोटीन को, प्रोटीन का नाम है केसिन प्रोटीन, जिससे वाटर अलग हो गया और फैट अलग हो गया। अब आपने क्या किया, वाटर को रिमूव कर दिया, वाटर को क्या कर दिया बेटा, रिमूव कर दिया। अब आती है इसके बाद final stage, that is called ripening. अब क्या आएगी बेटा, फाइनल स्टेज जिसको राइपनिंग बोल रहे हो। अब यहां पे आप क्या करोगे, बैक्टीरिया ऐड करोगे या फिर कोई फंगस ऐड करोगे। अगर आपको जो जिस टाइप का चीज बनाना है, ये फाइनल प्रोसेस है, इसी पे आप अगर बैक्टीरिया ऐड कर रहे हो या फंगस ऐड कर रहे हो तो उसके बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चीज हो जाएंगे। जैसे स्विस चीज की अगर मैं बात करूं, स्विस चीज में आप क्या देखते हो, याद करो आप स्विस चीज आपने पहले बचपन में देखा हुआ है। आप जब स्कूल से लौट के आते थे, बैग फेंकते थे, उसके बाद जब टीवी ऑन करते थे ना, कार्टून नेटवर्क वाला चैनल जब चलाते थे तो वहां पे आता था टॉम एंड जेरी। तो जो जेरी जिस चीज को लेके भाग रहा होता है ना all the time, that is Swiss cheese. और स्विस चीज में इन्वॉल्व एक बैक्टीरिया होता है, जिस बैक्टीरिया को हम क्या बोलते हैं, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। क्या बोल रहे हैं, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। और आप देखोगे उसमें बड़े बड़े होल भी होते हैं, right. This is Swiss cheese. एक और चीज है that is called Roquefort cheese. Roquefort cheese में आप क्या देखोगे, फंगस इन्वॉल्व है, इसमें बैक्टीरिया इन्वॉल्व नहीं है। यहां पे कौन इन्वॉल्व है, फंगस इन्वॉल्व है। तो ये आपने बात की चीज की, और यहां तक हमने जितने भी प्रोडक्ट डिस्कस किए they all are household product, और उसमें इन्वॉल्व जो बैक्टीरिया है या उसमें इन्वॉल्व जो फंगस है उनको हमने डिटेल में देखा कौन कौन इन्वॉल्व है। So this is all about microbe in household product. अभी आगे बात करते हैं माइक्रोब की। अब हम बात करते हैं इंडस्ट्री में कि माइक्रोब इंडस्ट्रीज में कैसे यूज होते हैं। ओके, तो माइक्रोब जब इंडस्ट्रीज में आप इनका यूज देखोगे तो आप बोलोगे कि ये अल्कोहलिक बेवरेज बनाने के लिए यूज होंगे, ये एंटीबायोटिक बनाने के लिए यूज होंगे, ये एंजाइम को बनाने के लिए यूज होंगे, ये एसिड्स को बनाने के लिए यूज होंगे, ये बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स को बनाने के लिए यूज होंगे। डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस में वो इन्वॉल्व हो रहे हैं। स्टार्ट करते हैं with the very first alcoholic beverage. Alcoholic beverage से स्टार्ट कर लेते हैं। देखो अल्कोहलिक बेवरेज में आप समझो सबसे पहले कि अल्कोहल जो प्रोड्यूस होता है उसमें नो डाउट कौन इन्वॉल्व है, माइक्रोब्स इन्वॉल्व है। कैसे इन्वॉल्व है समझ लेते हैं। देखो एथेनॉल ऑब्वियस सी बात है एक अल्कोहल है जो कैसे प्रोड्यूस होता है, produce by fermentation and release of carbon dioxide. यहां पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है और यहां पे फर्मेंटेशन की प्रोसेस इन्वॉल्व है। अल्कोहल जिस वेसल में हम बनाते हैं, जिस डब्बे में बना रहे होते हैं, उसको हम बोलते हैं फर्मेंटर। तो यहां पे लार्ज वेसल्स होती है जिनको आप क्या बोल रहे हो, फर्मेंटर बोल रहे हो। और इसमें आप क्या डाल देते हो बेटा, माइक्रोब के नाम पे यहाँ पे आप ऐड कर रहे हो ईस्ट। ईस्ट में भी कौन, ये स्पेसिफिक फंजाई है जिसको हम बेकर, जो बेकर ईस्ट था ना वही यहाँ पे भी यूज होता है, that is Saccharomyces cerevisiae. वही फंगस यहाँ पे भी यूज हो रहा है। आपके अल्कोहल को बनाने में भी वही यूज हो रहा है, ब्रेड को बनाने में भी वही यूज हो रहा है। ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम ब्रेड बनाना चाहते हो कि अल्कोहल बनाना चाहते हो, है ना। तुमको ऑप्शन मिले तो क्या बनाओगे, कमेंट सेक्शन में बताओ जरा।
ठीक है। टाइप ऑफ बेवरेज, अच्छा अब ध्यान से समझो कि टाइप ऑफ बेवरेज, किस टाइप का बेवरेज बनेगा ये दो चीजों पे डिपेंड करेगा कि आप रॉ मटेरियल क्या ले रहे हो और फिर डिस्टिलेशन कर रहे हो कि नहीं कर रहे। जैसे काम की चीज बताता हूं, ध्यान से देखो कि जब ग्रेन यूज कर रहे हो, है ना, जब आप जौ यूज कर रहे हो, बाली यूज कर रहे हो, राइट, जब ग्रेन यूज कर रहे हो तो उससे आप बनाओगे बियर, और जब फ्रूट यूज कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल ग्रेप यूज कर रहे हो, तो ग्रेप से बनेगी वाइन। ग्रेप से वाइन बनती है। याद करने का तरीका कि ग्रेप जो अंगूर होती है उसकी क्या होती है, बेल होती है, बेल को भी तो वाइन बोलते हैं, तो ग्रेप से वाइन, राइट। और बियर किससे बन रही है, ग्रेन से। अब आगे देखो, यहां पे देखो बी है और यहां पे भी देखो डब्ल्यू है, यहां पे डब्ल्यू है और यहां पे बी है। तो अब आप ऐसे समझो कि ग्रेन से आपने बियर बना ली, ग्रेप से आपने वाइन बना ली, तो वाइन से बनेगी ब्रांडी और बियर से बनेगी विस्की। और ये कैसे बनेगी, बियर, बियर से जो विस्की बना रहे हो वो बनेगी डिस्टिलेशन की प्रोसेस से, क्योंकि जो माइक्रोब है, यीस्ट है, वो मैक्सिमम अल्कोहल 13% तक ले जा सकता है। 13% के बाद उसकी बॉडी में इतना अल्कोहल होता है, होता है कि वो खुद मर जाता है। फिर हम क्या करते हैं, इस अल्कोहल के कंसंट्रेशन को और ज्यादा करते रहते हैं, 40% तक ले जाते हैं, 50% तक ले जाते हैं अल्कोहल कंटेंट को। नॉर्मली आप बियर में देखते हो 4 टू 5% रहता है, राइट। नॉर्मली बच्चे पी, बच्चे नहीं मतलब पी लेते हैं नॉर्मली, उसमें अल्कोहलिक कंटेंट कम होता है, राइट। मगर आप विस्की पियोगे, ब्रांडी पियोगे, रम पियोगे, इनमें क्या अल्कोहलिक कंटेंट ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि इसमें डिस्टिलेशन की प्रोसेस इन्वॉल्व है। बस इतना याद रखना, ग्रेप और बियर, राइट, सॉरी ग्रेन से बन रही है बियर और इसमें अल्कोहल का कंटेंट बहुत कम है ग्रेन से, और ग्रेप से बन रही है क्या, वाइन, इसमें भी अल्कोहल कंटेंट कम है। इन दोनों में अल्कोहल कंटेंट कम है और इनके बाद इसका करते हैं डिस्टिलेशन। डिस्टिलेशन हम करते हैं बियर का तो उससे बन जाएगी विस्की और वाइन से बन जाएगी ब्रांडी। आया समझ में? तो ये हमने बात की अल्कोहल की, बहुत ही काम की बात। आगे चलते हैं एंटीबायोटिक्स की तरफ, क्योंकि आप इंडस्ट्रीज में देख रहे हो कि अल्कोहल ही नहीं बन रहा बेटा, हर जगह अल्कोहल ही नहीं बन रहा, और भी कई सारी चीजें बन रही हैं। उसमें अगला किसका नाम है, एंटीबायोटिक का। एंटीबायोटिक समझ लेते हैं क्या होते हैं एंटीबायोटिक। नाम से क्या समझ में रहा है, anti means opposite, biotic means bio, biotic मतलब लाइफ के अगेंस्ट, मगर ये उन लाइफ के अगेंस्ट है जो हार्मफुल है, जो पैथोजन हार्मफुल है। ये अगेंस्ट है हार्मफुल माइक्रोब के, बट काम करता है in favour of human, human के लिए बेनिफिशियल है। एंटीबायोटिक अगर आप ले रहे हो तो आपको वो फायदा करेगा, मगर आपकी बॉडी में जो पैथोजन है जो आपको बीमार कर रहा है उसको वो मारेगा, समझ रहे हो? So called antibiotic. Antibiotic हम किसके रेस्पेक्ट में बोल रहे हैं, उस पर्टिकुलर पैथोजन के लिए बोल रहे हैं जो हमको बीमार कर रहा है। ये क्या एक तरीके से केमिकल हैं जो ऑप्टोन, ऑब्टेन होते हैं लिविंग कंपोनेंट से ही, या जैसे आप बोल सकते हो कि बैक्टीरिया से या फंगस से, which can kill और reduce growth of disease causing microbe. Obvious सी बात है, ये आ किससे रहे, उन्हीं बैक्टीरिया से या फंगस से ही आ रहे हैं, मगर दूसरे बैक्टीरिया या फंगस की ग्रोथ को जो डिसीज कर रहे हैं उनकी ग्रोथ को कम कर देते हैं। इसकी डिस्कवरी पे बात करते हैं। एक साइंटिस्ट जिनका नाम था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, उन्होंने काम किया था एक पर्टिकुलर, वो बैक्टीरिया पे ही काम कर रहे थे, राइट, स्टेफाइलोकोकस पे वो काम कर रहे थे और उन्हों-, उन्होंने अनवाश प्लेट, बिना धुली हुई प्लेट छोड़ दी थी। फिर उस बिना धुली हुई प्लेट पे उन्होंने ऑब्जर्व किया एक फंगस ग्रो कर चुकी है, राइट, और उस फंगस ने बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक दिया।
राइट। और कैसे रोका होगा? तो इसमें आप देखोगे कि उस पर्टिकुलर, मैं कहानी बता देता हूं हुआ क्या था कि फंगस ने रिलीज किया, उस फंगस ने पेनिसिलियम ने रिलीज किया पेनिसिलिन। पेनिसिलिन क्या थी? एक एंटीबायोटिक थी। उसने उस बैक्टीरिया स्टेफाइलोकोकाई की ग्रोथ को रोक दिया, हुआ यह था। और यहां पे अगर आप देखोगे इंटरेक्शन हो रहा है, इकोलॉजी में भी आप इंटरेक्शन पढ़ चुके हो, राइट। इंटरेक्शन में कौन से टाइप का इंटरेक्शन है? एमेंसलिज्म है। एक को नुकसान हो रहा है, दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। फंगस ने तो रिलीज कर दिया पेनिसिलियम, राइट, पेनिसिलिन रिलीज कर दिया, मगर उससे बेचारा बैक्टीरिया मर गया। वो कह रहा होगा मेरी क्या गलती थी रे, है ना। कोई बात नहीं, नेचर में होता है, इंटरेक्शन होता है। यहाँ पे इंटरेक्शन कौन सा टाइप का मिल गया भाई? एमेंसलिज्म मिला। अब देखो यहाँ पे ऑब्जर्वेशन में उन्होंने क्या देखा, यही जो मैंने अभी बताया कि पेनिसिलियम था, उसने पेनिसिलिन प्रोड्यूस की, उसने क्या कर दिया, उस बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक दिया। हालांकि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने स्टेबल नहीं किया था रोल एंटीबायोटिक का कि एंटीबायोटिक की तरह काम करती है। बाद में Ernest Chain and Howard Florey ने यह बात स्टेबल की थी और बताया था इसका रोल कि ये एंटीबायोटिक की तरह यूज होते हैं। और एंटीबायोटिक को हम कई सारी डिसीज को क्योर करने में यूज कर सकते हैं। जैसे कौन कौन सी डिसीज आप देखो, diphtheria, tuberculosis, whooping cough, tetanus, plague, leprosy, ये डिफरेंट डिफरेंट क्या है डिसीज है जिनमें हम एंटीबायोटिक को यूज करते हैं, एंटीबायोटिक्स को उनको क्योर करने में यूज करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये हमने एंटीबायोटिक्स की बात कर ली, आगे बढ़ते हैं एंजाइम की तरफ कि कौन कौन से एंजाइम है जो हमको माइक्रोब से मिल रहे हैं और उनके क्या क्या रोल है और वो कैसे हेल्प करते हैं, राइट। तो एक एंजाइम है जिसका नाम है जाइमेज, जो कि हम सैक्रोमाइसिस सेरिविसी से ही ऑब्टेन कर रहे हैं और ये हमारा एथेनॉल प्रोडक्शन में यूज हो रहा है। कहां पे यूज हो रहा है? एथेनॉल प्रोडक्शन में। तो ये हम बेटा किसकी बात कर रहे हैं? हम एंजाइम की बात कर रहे हैं जो हमको माइक्रोब से मिल रहे हैं और वो एंजाइम हमको कैसे हेल्प कर रहे हैं। एक एंजाइम जिसका नाम है पेक्टिनेज और प्रोटीएज, उनको हम ऑब्टेन करते हैं डिफरेंट माइक्रोब से और वो किसमें यूज होते हैं? बॉटल्स को क्लियर करने में। जो जार आपने देखा होगा, जो आप जूस पी रहे होते हो उस जूस में फाइबर बहुत ज्यादा नहीं होते, मगर आप दुकान पर निकलवा के जूस पियोगे उसमें खूब सारे फाइबर होते हैं। तो उस बॉटल में क्यों नहीं है? क्योंकि वहां पर हमने एक एंजाइम प्रोटीएज और पेक्टेज डाल दिया, उसने उन फाइबर को सबको डाइजेस्ट कर दिया। उसने क्या कर दिया? फाइबर को डाइजेस्ट कर दिया। सिमिलर मैनर में एक और एंजाइम लाइपेज है। लाइपेज क्या करता है? लिपिड को डाइजेस्ट करता है, इसीलिए इसको लॉन्ड्री वगैरह में जब कपड़े धुलवाने होते हैं ना उसमें यूज करते हैं, क्योंकि ये ऑयल को या घी की जो स्टेन दाग पड़ जाते हैं, धब्बे पड़ जाते हैं, उनको रिमूव करने में मदद करते हैं। एक एक पर्टिकुलर कंपोनेंट है एंजाइम, ये स्ट्रेप्टोकाइनेज, ये स्ट्रेप्टोकोकस से मिलता है और इसको हम क्लॉट बस्टर बोलते हैं। जो हार्ट के पेशेंट होते हैं जिनमें क्लॉट बन जाती है ना, उन क्लॉट को ब्रेक करने में हम यूज करते हैं किसका? स्ट्रेप्टोकाइनेज का, जो स्ट्रेप्टोकोकस से निकल के आ रहा है, राइट। तो ये सारे के सारे एंजाइम थे जो हमने माइक्रोब से ऑब्टेन किए हैं और उनका हम कैसे ह्यूमन लाइफ में यूज कर सकते हैं वो हमने यहाँ पे मेंशन किया। Is it clear? इतना क्लियर हुआ? बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट बात करते हैं एसिड्स की। आपने क्या क्या देखा? आपने सबसे पहले बेवरेजेस देखे, उसके बाद आपने एंटीबायोटिक देखा, आपने एंजाइम देखा। अब देखो कुछ एसिड के बारे में। हम डिफरेंट डिफरेंट माइक्रोब से कुछ एसिड भी प्रोड्यूस करते हैं। For example lactic acid, butyric acid, acetic acid.
राइट। लैक्टिक एसिड की बात करोगे लैक्टोबैसिलस से आ रहा है। ब्यूटेरिक एसिड की बात करोगे तो क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम बॉटि बॉटुलिकम से प्रोड्यूस हो रहा है। एसिटिक एसिड की बात करें तो एसिटोबैक्टर एसिटी से प्रोड्यूस हो रहा है। और ये सारे के सारे क्या हैं, बैक्टीरिया ही हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट बैक्टीरिया से हमको डिफरेंट डिफरेंट एसिड प्रोड्यूस होते हुए दिख रहे हैं। तो हमने बेवरेज की बात की, एंटीबायोटिक की बात की, एंजाइम की बात की, एसिड की बात की। अब कुछ स्पेसिफिक बायोएक्टिव केमिकल्स की भी बात कर लेते हैं। यहां पे आपको देखने को मिलेगा स्टेटिन, और स्टेटिन से मैं मेंशन कर रहा हूं, कई बार क्वेश्चन आया है, इस बार भी क्वेश्चन आने की संभावना है। इस पर्टिकुलर पार्ट से क्वेश्चन बहुत आते हैं। स्टेटिन हो गया, साइक्लोस्पोरिन हो गया, इनको जरा समझ लेना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इसीलिए इन पर क्वेश्चन बनने के भी चांसेस ज्यादा है। स्टेटिन की बात करें तो ये मोनेस्कस परप्यूरियस से ऑब्टेन होते हैं और ये एक टाइप की ईस्ट है जिसको जिसको हम यूज करते हैं कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट की तरह। स्टेटिन का यूज हम करते हैं कैसे, कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट, क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल बनता है वो पर्टिकुलर एक एंजाइम से बनता है, कोलेस्ट्रॉल को सिंथेसाइज करने के लिए एंजाइम है और स्टेटिन उस पर्टिकुलर एंजाइम को टारगेट कर देते हैं। तो आप क्या देख रहे हो, ये कॉम्पीट किससे बात कर रहे हैं, कोलेस्ट्रॉल सिंथेसाइजिंग एंजाइम के साथ क्या कर रहे हैं बेटा, कॉम्पीट कर रहे हैं। यहां पे एक और देखो साइक्लोस्पोरिन ए एक और कंपोनेंट है जो हमको मिलता है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से, राइट। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से जो मिल रहा है वो एक फंगस है, फंगस से ऑब्टेन हो रहा है और इसका काम आता है एज इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट। और इसकी अगर कॉस्ट देखोगे करीब करीब तीस हजार रुपए की एक ये अपने को साइक्लोस्पोरिन के इंजेक्शन मिलते हैं। जब हम ऑर्गन ट्रांसप्लांट कर रहे होते हैं ना बेटा, उस समय इनकी जरूरत पड़ती है कि आप दूसरे का ऑर्गन अपनी बॉडी में डाल रहे हो तो आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम नल्ला थोड़ी ना है, राइट, वो भी एक्टिवेट हो जाएगा, वो उस उस ऑर्गन को उड़ाने की कोशिश करेगा, डैमेज करने की कोशिश करेगा, राइट। तो आपको अपने इम्यून सिस्टम को सप्रेस करना पड़ता है क्योंकि वो बाहर से जो ऑर्गन डाल रहे हो वो सर्वाइव कर पाए, वो एक्सेप्ट हो पाए। इसको वैसे बोलते हैं ग्राफ्ट, एक वर्ड यूज होता है that is called graft. तो ग्राफ्ट एक्सेप्ट हो पाए आपकी बॉडी में, इसीलिए आपकी बॉडी के इम्यून सिस्टम को सप्रेस डाउन करना पड़ता है। समझ पा रहे हो इस बात को? तो वहां पे हम यूज करते हैं साइक्लोस्पोरिन को। किसको यूज करेंगे? साइक्लोस्पोरिन को यूज करेंगे। Is it clear? इतना समझ में आया बच्चा? ओके, तो हमने यहां पे बात की बेटा माइक्रोब्स जो इंडस्ट्री में यूज होते हैं, हमने अल्कोहलिक बेवरेज की बात करी, एंटीबायोटिक, एंजाइम, एसिड और बायोएक्टिव मॉलिक्यूल या बायोएक्टिव केमिकल्स को यहां पे हमने समझा। बढ़ते हैं आगे की तरफ, नेक्स्ट अब डिस्कस करेंगे कि ये जो माइक्रोब है किस तरीके से सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में यूज होते हैं। समझते हैं पहले तो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है ही क्या और इनकी जरूरत क्या है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सीवेज वर्ड को समझो। सीवेज वर्ड का मतलब होता है जो हमारे हाउस होल्ड वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, आपके घर से जो डेली पानी नाले नाली के थ्रू जो गंदगी निकल रही है, राइट, ह्यूमन एक्सक्रीटा निकल रहा है, जो फूड आपने कचड़े में फेंक दिया वो निकल रहा है, वो सारा का सारा क्या है, सीवेज ही है।
है ना। आपने सुना होगा कि यार सीवेज की सफाई करने वाले आए हैं, वो आपके घरों के सामने जो नाली है उनकी सफाई करने आते हैं ना। तो सीवेज एक्चुअली में क्या है, हाउस होल्ड वेस्ट बोलो या फिर उसको म्युनिसिपल वेस्ट बोलो, आपकी कॉलोनी के पूरी कॉलोनी का जो वेस्ट निकल के आ रहा है वो क्या है, म्युनिसिपल वेस्ट है। इसमें तीन चीजें ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। वाटर इन्वॉल्व होगा, अनडिजॉल्व जो डिजॉल्व नहीं हो पा रहे, अनडिजॉल्व याद रखना बड़े बड़े साइज के जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो है, और एक डिजॉल्व होगा, ऑब्वियस बात है डिजॉल्व है तो वो छोटू छोटू से होंगे, राइट। तो वाटर होगा, अनडिजॉल्व वेस्ट होगा और डिसॉल्व होगा। अनडिजॉल्व और डिसॉल्व वो क्या होंगे एक्चुअली में, ऑर्गेनिक वेस्ट होते हैं, दोनों के दोनों क्या है, ऑर्गेनिक वेस्ट। यहाँ पे ह्यूमन एक्सक्रीटा भी इन्वॉल्व है, फूड पार्टिकल भी इन्वॉल्व है। दोबारा से देखो इसी चीज को कि टाइप ऑफ वेस्ट तीन टाइप के हैं, अनडिजॉल्व, डिसॉल्व और यहाँ पे एक कंपोनेंट और है that is disease causing microbe. यहाँ पे कुछ माइक्रोब ऐसे भी हैं जो आपको बीमार कर सकते हैं, राइट। इतनी सारी गंदगी जो निकल रही है, ऑब्वियस सी बात है उसमें माइक्रोब होंगे जो आपको बीमार कर पाएंगे, ऑब्वियस सी बात है, लॉजिकल बात है, राइट। तो इसमें जो इन्वॉल्व कौन कौन है, डिसॉल्व, अनडिसॉल्व और डिसीज कॉजिंग माइक्रोब्स, राइट। अब आप देखो, पहले इसको समझ लो होता क्या है। ये आपका घर है मान लो, राइट। आपने अपने घर से जो नाली निकल रही थी उससे वेस्ट निकाल दिया, राइट। यहां से वेस्ट निकला, हर घर घर से वेस्ट निकल रहा है ना, गाना याद है, कूड़े वाला आया घर से कचरा निकाल, है ना। उसी तरीके से घर से आप क्या निकाल रहे हो, उसी तरह वेस्ट प्रोडक्ट भी निकाल रहे हो। अब ये वेस्ट प्रोडक्ट अगर आप इस सीधा गंगा जी में डाल दोगे, यमुना जी में डाल दोगे, तो इनकी तो हो गई राम नाम सत्य, ये तो रही नहीं, है ना। रिवर के नाम पे रिवर नहीं बची, आप तो उनको नाला बना दे रहे हो। इसीलिए इस पानी को इधर डालने से पहले आप इसको ट्रीट करो, कर, करोगे। कहां पे ट्रीट करोगे, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में। आप उस पानी को, उस गंदगी को उसमें नहीं डाल सकते। आप उसको क्या करोगे बेटा, उसको पहले फ्रेश करो, इतना तो कर दो उससे कोई जम उस पर्टिकुलर पानी में रहने वाली मछली या, या जो और ऑर्गेनिज्म है वो मरते मर ना जाए उस, उस गंदगी से, है ना। इसीलिए आप उसको तो इतना तो ट्रीट कर दो। इसीलिए जरूरत पड़ती है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की। ये सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट ट्रीटमेंट तीन लेवल पे करते हैं, primary level, secondary level, tertiary level. तीन लेवल पे आपको यहाँ पे ट्रीटमेंट देखने को मिलेगा। प्राइमरी ट्रीटमेंट होगा, सेकेंडरी ट्रीटमेंट होगा और फिर टर्सरी ट्रीटमेंट होगा। बात करते हैं एक एक करके। प्राइमरी ट्रीटमेंट में आप क्या देखोगे, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन होगा। सबसे पहले तो बड़े बड़े, ऑब्वियस सी बात है, पानी आ रहा है, उसमें उसमें क्या है, पन्नी भी है, कूड़ा भी है, कचरा भी है, राइट, और बड़ी बड़ी लकड़ियां भी है, उनको सबसे पहले हटा दिया। सिक्वेंशियली क्या कर दिया आपने, उनको फिल्टर कर दिया। और फिर फिल्टर करने के बाद जो पानी बचा है उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, हल्के देर के लिए एक जगह खाली जगह पे छोड़ दो, जिससे वो ठहर जाए, और ठहरेगा तो काफी सारी चीजें नीचे बैठ जाएंगी, सेडिमेंटेशन हो जाएगा। तो ये हो गया आपका प्राइमरी ट्रीटमेंट, कि मतलब सिक्वेंशियल बड़े बड़े सामान को आपने फिल्टर कर दिया और उसके बाद सेडिमेंटेशन करा दिया। अब यहां से जो पानी निकलेगा इसमें क्या है, अनडिसॉल्व, क्योंकि जो छोटे छोटे हैं वो डिसॉल्व, छोटे अनडिसॉल्व जो है लार्ज जो मॉलिक्यूल है वो तो हटा दिया आपने और स्मॉल साइज के हटा दिए, तो यहां से वेस्ट जो फिल्टर थे, स्मॉल और लार्ज जो अनडिजॉल्व वाले थे, बड़े बड़े थे, उनको आपने हटा दिया। तो अब यहां से क्या बचा हमारे पास, जो अभी भी वेस्ट है इसमें, अब इसमें क्या है, जो डिसॉल्व वाले हैं वो बचे हैं और इसमें डिसीज कॉजिंग माइक्रोब भी बचे हुए हैं। तो अब यहां से बट जो निकल रहा है ये क्या है, प्राइमरी इफ्लुएंट। अब इस प्राइमरी इफ्लुएंट को बेटा आप यहां से ले जाओगे और कहां डालोगे, सेकेंडरी इफ्लुएंट में। कहां डाल दोगे, सेकेंडरी इफ्लुएंट में। तो ये प्राइमरी था, अब आप ले जाओगे सेकेंडरी में। सेकेंडरी में देखो ये टी, अब यहां पे देखो ये सेकेंडरी सेकेंडरी ट्रीटमेंट का पार्ट है, राइट। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे एक टी वन मैंने लिखा हुआ है, टैंक वन, यहाँ पे टैंक टू और यहाँ पे टैंक थ्री, ये तीन टैंक है। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में देखो क्या हो रहा है, यहां से जो प्राइमरी इफ्लुएंट आया वो निकल के कहां बेटा मैंने बता दिया, सेकेंडरी वाले में जाएगा, इस पर्टिकुलर टैंक में जाएगा। इसमें तीन टैंक बने, टैंक वन टू थ्री। टैंक वन को बोलते हैं हम एयरेशन टैंक। इसमें आप क्या करोगे, खूब सारी ऑक्सीजन दोगे, खूब सारी ऑक्सीजन के साथ साथ यहाँ पे माइक्रोब ऑलरेडी अवेलेबल है जिसका नाम है बैक्टीरिया और फंगस। यहाँ पे बैक्टीरिया की और फंगस की आप ग्रोथ कराते हो, उस पानी में बैक्टीरिया और फंगस की ग्रोथ कराओगे। समझो कंसेप्ट समझो, बैक्टीरिया और फंगस की ग्रोथ इसलिए करा रहे हो, जब वो ग्रो करेंगे तो उसमें डिसॉल्व जो ऑर्गेनिक वेस्ट है, जो फूड पार्टिकल है, उनको वो सारे को खा के खत्म कर देंगे, जो ह्यूमन एक्सक्रीट है उसको पूरे को खा के खत्म कर देंगे, राइट। तो जो अंड जो डिसॉल्व वाला जो डिसॉल्व वाला ऑर्गेनिक वेस्ट था उसको ये माइक्रोब और फंगस खा के खत्म करेंगे। जब ये माइक्रोब और फंग, जो बैक्टीरिया और फंगस का जो एक आ, क्या बनता है स्ट्रक्चर कल्ट से बन जाते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, फ्लॉक्स। फ्लॉक्स क्या है, ये mass of bacteria and fungus है, इसमें खूब सारे फ्लॉक्स बन जाते हैं, राइट। वो क्या कर रहे होते हैं, डिसॉल्व, ये जो डिसॉल्व वाले जो वेस्ट प्रोडक्ट है उनको, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को, उनको खा के खत्म करना शुरू कर देते हैं। अब जैसे, और आप यहाँ पे ऑक्सीजन सप्लाई करते जा रहे हो, राइट, क्योंकि वो ऑक्सीजन डिपेंडेंट है, जितनी ज्यादा ऑक्सीजन होगी उतना ही ज्यादा, जितनी ज्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम हो रही है मतलब वो खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं। एक टाइम ऐसा आएगा जब ऑक्सीजन का कंज्यूम होना कम हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा। तो आप समझ गए कि ऑक्सीजन कंज्यूम नहीं हो रही, मतलब उनको, उन्होंने जितना भी उसमें वेस्ट प्रोडक्ट था, ऑर्गेनिक वेस्ट था, सारा खा के खत्म कर दिया। तो ये ऑक्सीजन जो हम दे रहे हैं ना, ये भी ये डिसाइड कर दे कि वो खा के खत्म हो चुके हैं कि ऑर्गेनिक वेस्ट के नहीं हुए हैं, राइट। जैसे ही ऐसा हो जाएगा आप इस पानी को इधर बहा दोगे टी टू टैंक में। टी टू टैंक में फिर क्या होगा, सेटलिंग होने लग जाएगी, सेटलिंग नीचे की तरफ वो सेटल होने लग जाएंगे, जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो नीचे की तरफ सेटल होने लग जाएंगे, समझ रहे हो। नीचे की तरफ इनका क्या होने लग जाएगा, सेटलिंग होने लग जाएगी। सेटलिंग के बाद आप क्या देखोगे, यहां से इधर की तरफ भी थोड़ा सा टी थ्री टैंक में बहा देते हैं और इधर से इधर भी बहा देते हैं। यहां से जो नीचे सेटल हो जाते हैं, नीचे जो वेस्ट सेटल हो गया वो इधर से इधर भी आ जाएगा। आया समझ में, इधर से टी थ्री में आ गया। और टी थ्री वाले में आप क्या देखोगे, एनारोबिक कंडीशन रखते हैं, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर बोलते हैं इसको। टी थ्री को क्या बोल रहे हैं, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर। और यहाँ पे ऊपर ऊपर जो ऊपर की तरफ जो पानी था वो काफी हद तक साफ हो गया है। अब उसको सेकेंडरी इफ्लुएंट बोलेंगे और उसको आप गंगा में बहा सकते हो। वो अब इतना तो ठीक हो गया कि वहां पर ऑर्गेनिक वेस्ट नहीं है, उसमें कोई बड़े साइज के कुछ कंपोनेंट नहीं है, मतलब बड़ा बड़ा वेस्ट प्रोडक्ट नहीं है। अब इसको आप पानी में बहा सकते हो, समझ रहे हो बात को।
और अगर आपको लगता है कि अभी इसको और जरूरत है तो इसको टर्सरी ट्रीटमेंट में भेज दो। टर्सरी ट्रीटमेंट में क्या होगा, टर्सरी ट्रीटमेंट में उसमें जो माइक्रोब वगैरह है उनको भी डेथ करा दिया जाएगा, एकदम फिल्टर होकर प्योर हो जाएगा एक तरीके का, राइट। तो ये आपने बात की T one, T two, T three, ये टैंक थे सेकेंडरी वाले में। यहां पे आप ये जो ऑक्सीजन दे रहे हो इसको एक कंसेप्ट को समझो इसके लिए, that is called concept of BOD, biological oxygen demand. क्या बोल रहे हो बेटा? Concept of BOD, biological oxygen demand. कि समझो जितना ज्यादा बीओडी होगा, मतलब ऑक्सीजन की डिमांड जितनी ज्यादा होगी, इसी T1 के रेस्पेक्ट में समझ लो, T1 में आप जितना ज्यादा ऑक्सीजन दे रहे हो तो उसका मतलब क्या है, उसमें उतने ही ज्यादा माइक्रोब है और माइक्रोब के साथ साथ वहां पे वेस्ट ज्यादा है, वेस्ट प्रोडक्ट ज्यादा है, इसीलिए वो ऑक्सीजन को यूज कर रहे हैं, क्योंकि उनको वेस्ट प्रोडक्ट मिल रहा है खाने के लिए और खाने के साथ साथ ऑक्सीजन भी चाहिए। तो जितनी ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए मतलब उतना ज्यादा वहां पे वेस्ट प्रोडक्ट है। यही बात कही गई है कि जितनी ज्यादा बीओडी हाई होगी उतना ही ज्यादा पॉल्यूशन कंडीशन होगी, जितना बीओडी कम होगी उतनी ही पॉल्यूशन कम है। देखो याद करो, यहां पे मैंने यही तो मैं बोला था कि जब ऑक्सीजन यूटिलाइज होना कम हो जाए तो हम समझ गए पानी प्योर हो चुका है। तो बीओडी कम, वाटर उतना ही ज्यादा प्योर, बीओडी जितनी ज्यादा उतना ही ज्यादा पॉल्यूशन। रिलेट कर पाए हो तो आप इसको ऐसे भी समझ लो, it is amount of oxygen required to consume और oxidise organic waste completely in one litre of water. One litre of water भी मेंशन करना जरूरी है क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिक अमाउंट में बात कर रहे हो। आप क्या देखोगे, जितना ज्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट है उतना ही ज्यादा ऑक्सीजन रिक्वायर होगी और उतनी ज्यादा क्या होगी, बीओडी। यही मैं समझा रहा हूं आपको। तो जितनी ज्यादा बीओडी है उतना ही ज्यादा पॉल्यूटेड वाटर होगा, उतना ही ज्यादा क्या होगा, पॉल्यूटेड वाटर होगा। आप याद करो, आपको आपने सुना भी होगा Ganga action plan, Yamuna action plan क्या होते हैं। गंगा जो आपके दिल्ली में ही देख लो, यमुना की क्या हालत बना रखी है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि अर्बनाइजेशन, हर घर गली गली में कूचे कूचे में खूब सारे घर बना दिए, और ऑब्वियस बात है घर में इंसान रहता है, और इंसान रहता है तो इस इंसान क्या करता है, वेस्ट भी रिलीज करता है, है ना। डेली डेली सुबह सुबह जाके बैठ के उसमें गेम चला रहा होता है, वेस्ट रिलीज कर रहा होता है, और वो वेस्ट निकल के पानी के थ्रू सीवेज में ही तो आएगा। तो जितने ज्यादा घर बनते जा रहे हो उतना ज्यादा सीवेज की प्रॉब्लम आ रही है। आप प्रॉब्लम किससे बढ़ रही है भाई? प्रॉब्लम बढ़ रही है अर्बनाइजेशन से। जितना ज्यादा आप घर बना रहे हो, जितने ज्यादा नंबर ऑफ पीपल बढ़ रहे हैं। अब आप इससे बचोगे कैसे बेटा? आपको मोर एंड मोर सीवेज भी बनाने हैं। आपके अगर घर घर हैं, दस बारह घर हैं, तो उसके लिए एक आपको क्या बनाना पड़ेगा, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाना पड़ेगा। इसीलिए आप जितने ज्यादा सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाओगे उतना ही ज्यादा फेवर है कि भाई जो गंदगी जा रही है रिवर में वो कम हो सकती है। तो आपको क्या करना है, more and more sewage treatment plant बनाने हैं, right. That's why more and more sewage plant are required. यही Ganga action plan, Yamuna action plan में किया जा रहा है कि आपके घर से जो कचरा निकल रहा है वहां पे छोटे छोटे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाए जाएं। मुझे उम्मीद है कि ये कंसेप्ट पूरा समझ में आया होगा। बहुत बच्चों को नहीं समझ में आती चीजें, बट मैंने कोशिश किया है ऑर्डर में एक एक करके चीजें समझाने। ओके, बढ़ते हैं आगे की तरफ, अगला पार्ट देखते हैं। यहाँ पे हमने सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की बात की, अब हम आ जाते हैं बायोगैस के पास। बायोगैस प्लांट क्या होते हैं और बायोगैस क्या होता है। सबसे पहला ही शब्द ये बायोगैस निकल के आता है, इसी को समझना ज्यादा जरूरी है कि ये बायोगैस एक्चुअली में है क्या। What is biogas?
बायोगैस क्या है? बायोगैस देखो बेटा, ये मिक्सचर ऑफ गैसेस है जिसमें प्रीडोमिनेंटली मीथेन है। ये क्या है बेटा? मिक्सचर ऑफ गैसेस है जिसमें प्रीडोमिनेंटली मीथेन है। और इस गैस का आप करते क्या हो? आज से कुछ समय पहले इसी गैस को हम खाना बनाने में, इसी गैस को आप लाइटनिंग में यूज करते थे, दिया जलाना या फिर रोशनी करना, रोशनी करने के लिए इसी को यूज करते थे। कैसे ये बनती है? अब सवाल ये आता है आपके मन में कि सर ये बनती कैसे है बायोगैस, राइट? आप ये मत बोलने लगता सर मेरे पेट में भी गैस बनती है, वो बायोगैस है क्या? नहीं बेटा, आपके पेट में बायोगैस नहीं बनती। हाँ, अगर मैं बोलूं भैंस के पेट में बन सकती है, बन सकती है। हालांकि भैंस से जो बनता है डंक, जिसको हम बोलते हैं क्या, गोबर, उससे एक्चुअली बायोगैस बनती है। एक्चुअली मैं आप क्रस्क समझना क्या है कि आपके पेट में जो गंदगी है उससे बायोगैस नहीं बन रही, मगर भैंस के पेट में जो गंदगी है उससे आप बायोगैस बना पा रहे हो। समझो कंसेप्ट क्या है। देखो यहां पे आप समझोगे कि ये बनती कैसे है, anaerobic digestion of cellulose material. आप जो खाना खाते हो उसमें सेल्यूलोज कंपैरेटिवली होता है, बट वो सेल्यूलोज डाइजेस्ट नहीं होता। आप उस सेल्यूलोज रिच कंटेंट को आप क्या करो, डाइजेस्ट जब करवाओगे तब बायोगैस बनेगी। तो ये जो गैस, कौन सी गैस बनेगी, कौन सा टाइप होगा उसका, ये किस चीज पे डिपेंड करता है? ये इस पे डिपेंड करता है कि उसमें माइक्रोब कौन इन्वॉल्व हो रहा है और उसका रॉ मटेरियल क्या है। मैंने भी बताया कि सेल्यूलोज से आप देख रहे हो, सेल्यूलोज रॉ मटेरियल लोगे तो खूब सारी बायोगैस बन सकती है। जैसे अब यहाँ पे इसी का क्लेरिफिकेशन समझो कि रॉ मटेरियल और माइक्रोब का। अगर आप माइक्रोब यीस्ट ले रहे हो और रॉ मटेरियल आप आटा ले रहे हो, डो ले रहे हो, तो वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी, वहां पे मैथेन प्रोड्यूस नहीं होगी। मगर जब आप मेथेनोजन ले रहे हो, जो कि आपको कैटल्स के पेट में मिल जाते हैं र्यूमन वाले पार्ट में, मेथेनोजन ले रहे हो और यहाँ पे मटेरियल क्या ले रहे हो, रॉ मटेरियल सेल्यूलोज ले रहे हो। अब यहाँ पे देखोगे सी एच फोर ये मेथेन बन रही है और मैक्सिमम यहाँ पे एच टू भी बनेगी, कार्बन डाइऑक्साइड भी बनेगी। समझ पा रहे हो? सो what are methanogen? यहाँ पे मेथेनोजन समझना जरूरी है बेटा। मेथेनोजन एक ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया है, ये सिंगल बैक्टीरिया नहीं है, this is group of bacteria. For example Methanobacterium, जिसका मैं एग्जांपल क्या मेंशन कर रहा हूं, मेंशन कर रहा हूं मेथेनोबैक्टीरियम। मेथेनोबैक्टीरियम एक बैक्टीरिया जो मेथेनोजन की कैटेगरी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर आप इनकी लोकेशन देखें, इन मेथेनोजन की लोकेशन देखें, तो आप बोलोगे बेटा ये स्टमक में मिल सकते हैं। स्टमक किसके? हमारे पेट में नहीं, कैटल्स के पेट में, उसके भी र्यूमेन वाले पार्ट में। कहां पे मिल रहे हैं? उसके भी र्यूमेन वाले पार्ट में मिल रहे हैं, राइट। आप और कहां देख सकते हो, जो एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर आप बता रहे थे ना बेटा, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर, ये जो टी थ्री वाला एरिया था, यहां पे भी एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर में आपने यहां पे इसी मेथेनोजन को रखा हुआ था, जो एनारोबिक कंडीशन प्रोड्यूस करते हुए यहाँ पे गैस वगैरह बनाता है, राइट। तो एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर जो टी थ्री वाला टैंक था ना, वहां पे भी ये होगी। और कुछ मार्सी एरिया में भी आपको देखने को मिलेंगे कौन, ये मेथेनोजन। समझ में आया? यहाँ पे मैंने मेथेनोजन के बारे में बात किया है। अब हम जरा सा स्ट्रक्चर देख लेते हैं बायोगैस प्लांट का। देखो बेटा, बायोगैस प्लांट को आप देखोगे तो ये करीब करीब 10 से 15 फीट का प्लांट होता है। कित-, कैसे कितना होता है? 10 से 15 फीट का होगा। यहाँ पे गैस होल्डर टैंक होता है। यहाँ पे आप क्या करोगे, मिक्सिंग टैंक यहाँ पे लोगे। यहाँ पे क्या करते हो, देखो ऑर्डर में देख लो कि यहाँ पे एक गैस होल्डर है जिसमें गैस एक्यूमुलेट होती है, वो गैस होल्डर टैंक ये है, सही है। यहाँ पे आप स्लरी डालते हो, स्लरी बोले तो यहाँ पे गोबर और वाटर को मिक्स करके डालते हो। यहाँ पे आपने इन्फ्लुएंट वाले एरिया में यहाँ पे क्या क्या डाल दिया, गोबर और वाटर मिक्स करके डाल दिया।
और अब वो कहां जाएगा, डाइजेस्टर टैंक में जाएगा। डाइजेस्टर टैंक में क्या देखोगे, यहाँ पे बैक्टीरिया भी है, मेथनोजेन भी है। यहाँ पे कौन है, मेथनोजेन है। तो यहाँ पे मेथनोजेन है जो इसमें गोबर में क्या है, सेलुलोज, उस सेलुलोज को डाइजेस्ट करके यहाँ पे खूब सारी मेथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और H2 बनाएंगे। जब वो मेथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, H2 बनेगी तो वो ऊपर की तरफ जाएगी और वो कहां जाके होल्ड हो जाएगी, इस गैस होल्डर टैंक में जाके होल्ड हो जाएगी। आया समझ में? अब आप इस गैस होल्डर टैंक में जो गैस भरी हुई है, अब आप इसमें यहाँ पे ढक्कन लगा दो एक, जब आपको चाहिए वो आप अपने घर में यूज कर लो, यहां से आउटलेट निकल जाएगा। आ रही है बात समझ में? तो इस तरीके का टैंक है जो आपको देखने को मिल रहा है और इस तरीके से प्रोसेस काम कर रही है। मैंने मेंशन किया बायोगैस होल्डर के स्ट्रक्चर को और प्रॉपर्टी बताया बायोगैस ये जो टैंक है इसका होल्डर कैसा होता है, इसका साइज कितना है, इसमें हम गैस गैस होल्डर जहाँ पे गैस एक्यूमुलेट हो रही है और यहाँ पे हम स्लरी डाल रहे हैं, बाद में जो बचा हुआ जब गैस बनना बंद हो जाए तो आप इस वाले पार्ट को यहाँ से इफ्लुएंटर से बाहर निकाल लो, आउटलेट टैंक बोलते हैं इसको। सही है। बायोगैस जो प्लांट है इसको डेवलप किया था KVIC, Khadi village and Indus communication ने और ए IARI ने, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने। ये इंस्टीट्यूट थे इंडिया के जिन्होंने बायोगैस प्लांट को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था, लेके आए थे। Is it clear? तो ये कहानी हमने डिस्कस की बायोगैस के बारे में। इतना समझ में आया आपने बायोगैस प्लांट के बारे में समझा। बढ़ते हैं आगे की ओर। नेक्स्ट अब देखते हैं कि कैसे माइक्रोब अदर प्रोसेस में भी इन्वॉल्व है और वो प्रोसेस का नाम है ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग में भी माइक्रोब इन्वॉल्व है बेटा। चलो कैसे समझते हैं, देखो पहले तो ये बात समझो कि जो एग्रीकल्चर होती है, राइट, जो एग्रीकल्चर होती है उसमें एग्रीकल्चर में जो क्रॉप यूज करते हैं, मतलब जो पौधे यूज करते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। एक होते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, है ना, आपने देखा होगा टमाटर, जेनेटिकली मॉडिफाइड टमाटर जो पिचकते ही नहीं है, और एक आपने देसी वेराइटी देखी होगी। इवन देसी वैरायटी महंगी आती है, आप जेनेटिकली जो टमाटर पिचक नहीं रहे वो महंगे आएंगे, उनको आप 10 दिन तक चला के रख सकते हो, मगर देसी वैरायटी महंगी आती है, वो सस्ते आ रहे हैं, देसी वैरायटी महंगी है। अभी समझ जाओगे क्यों ऐसा है। और इनके बीच की कंडीशन होती है, हाइब्रिड भी होते हैं कुछ। ऑर्गेनिक फार्मिंग में बेटा आप क्या करते हो, आप देसी ट्रेडिशनल वैरायटी को यूज करते हो। क्यों ऐसा कर रहे हो? क्योंकि आप इसमें, आपने इसमें कोई भी किसी भी प्रकार का एग्रोकेमिकल यूज नहीं किया, इसमें आपने कोई भी एग्रोकेमिकल यूज नहीं किया। बेटा आप करते क्या यूज करते हो फिर? आप यूज करते हो ट्रेडिशनल देसी वैरायटी, राइट। उसके बाद आप खाद यूज करोगे, एकदम बायो फर्टिलाइजर यूज करोगे, कोई भी एग्रोकेमिकल यूज नहीं करोगे। प्लस यहां पे बायो कंट्रोल एजेंट यूज करते हो। बायो कंट्रोल एजेंट क्या होता है डिटेल में बताऊंगा, बायो फर्टिलाइजर क्या होता है डिटेल में बताऊंगा। पहले बायो कंट्रोल एजेंट समझ लो कि आप ट्रेडिशनल देसी वैरायटी के साथ बायो कंट्रोल एजेंट यूज करते हो। बायो कंट्रोल एजेंट कोई कोई भी माइक्रोब या कोई भी इंसेक्ट जो कंट्रोल करता है पॉपुलेशन ऑफ हार्मफुल पेस्ट। जिस किसान ने कोई खेती उगाई है, देसी वैरायटी उगाई है, अब वहां पे उसको खाने के लिए कुछ इंसेक्ट या फिर कुछ अदर मेंबर भी आ जाएंगे, उन अदर मेंबर को जो उस फसल को नुकसान पहुंचाने वाले हैं उनको हम मारें। कैसे? दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू या दूसरे किसी एजेंट के थ्रू, बायोलॉजिकल एजेंट के थ्रू। ऐसे एजेंट को आप बोलोगे बायोकंट्रोल एजेंट। ये कैसे कंट्रोल करते हैं? How insect control. तो बेटा ये कैसे कंट्रोल करते हैं? ये नेचुरल प्रेडेशन या फिर पैरासिटिज्म। अभी आपके एग्जांपल बताऊंगा, इजीली समझ में आ जाएगा। हार्मफुल इंपैक्ट क्या होता है एग्रोकेमिकल पेस्टिसाइड का? जो आप एग्रोकेमिकल जो केमिकल्स वगैरह छिड़कते हो उसका प्रॉब्लम क्या है उससे? बायोमैग्निफिकेशन, कि वो जो केमिकल है ना धीरे धीरे छोटे इंसेक्ट में, उससे बड़े इंसेक्ट में, उससे बड़े इंसेक्ट में खट्टा होता जाता है, that is called biomagnification. Plus ये सॉइल को भी पॉल्यूशन करता है, राइट। और ये बेनिफिशियल जो इंसेक्ट है, जो काम के भी इंसेक्ट है, उनको भी मार देता है, राइट। तो ये एग्रोकेमिकल यूज नहीं होते कहां पे बेटा? ऑर्गेनिक फार्मिंग में। क्यों नहीं यूज कर होते? क्योंकि इनसे इतनी सारी प्रॉब्लम डेवलप होती है, इतनी सारी दिक्कतें आती हैं। तो बायो कंट्रोल एजेंट क्या करते हैं बेटा? ये सारी दिक्कतें नहीं होने देते, उनसे बायोमैग्निफिकेशन नहीं होगा, सॉइल पॉल्यूट नहीं होगी, और जो बेनिफिशियल इंसेक्ट है जिनको नहीं मारना वो भी नहीं मरते। समझते हैं? इसी तरीके के आप आगे देखोगे नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड्स भी होते हैं, राइट। समझाऊंगा अभी क्या होते हैं। देखो पहले यहाँ पे, यहाँ पे हमने समझा कि हम जो एग्रोकेमिकल है उनको यूज नहीं कर रहे, हम बायो कंट्रोल एजेंट को यूज कर रहे हैं। तो बायो कंट्रोल एजेंट जो उनका कुछ बेसिक फीचर भी है, जैसे वो नेचुरल प्रेडेशन करेंगे, राइट। जो भी मिल जाएगा उनका प्रे जो होगा जिसको हमको खत्म करना है उसको पकड़ के मार डालेंगे, राइट। और उसको कंप्लीट नहीं मारेंगे कि पूरी सोसाइटी से ही गायब कर दिया। फॉर एग्जाम्पल जो ड्रैगन फ्लाई है, आपने पानी के ऊपर जो उड़ते हुए वो जो ड्रैगन जैसे हेलीकॉप्टर देखे होंगे, हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर है ना, उड़ते रहते हैं, राइट। तो वो क्या करते हैं, मॉस्किटो को मारते हैं। वो क्या है भाई, एक तरीके का बायो कंट्रोल एजेंट है क्या, मगर वो सारे मॉस्किटो को मार देता है? नहीं। तो यही बोला जा रहा है कि वो कंप्लीट एरेडिकेशन नहीं करते, और मुझे लगता है मॉस्किटो को कंप्लीटली खत्म करना इंपॉसिबल वाली बात है। चलो और क्या बोल रहे हो यहाँ पे, यूज बाय ऑर्गेनिक फार्मर, कि ये जो बायोकंट्रोल एजेंट है जितने भी ऑर्गेनिक फार्मर होंगे ना वो इन्हीं को यूज करते हैं, राइट। और ये प्रिजर्व भी करते हैं बायोडाइवर्सिटी को, ऑब्वियस सी बात है, ये अदर मेंबर को नहीं किल कर रहे। जो एग्रोकेमिकल होते हैं उनसे देखो कितने सारे अदर मेंबर मर रहे हैं, तो ये उनको तो नहीं मार रहे ना, तो कहीं ना कहीं बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व कर रहे हैं। आगे देखो ये चेक एंड बैलेंस भी रखते हैं हार्मफुल इंसेक्ट के नंबर का, और रखते हैं उसको मैनेजेबल लेवल पे, उससे ज्यादा नुकसान, फसल को नुकसान ना हो, बस उतना ही उनको मारते हैं, कंप्लीट उनको किल नहीं कर देते। अब एग्जाम्पल समझते हो क्योंकि सारी कहानी अब एग्जाम्पल से ही समझ में आएगी। आगे की कहानी देखो एग्जाम्पल में। सबसे पहले आपके पास क्या है, लेडी बर्ड। लेडी बर्ड किसको खत्म करती है? एफिड्स को किल करती है। पूरा खत्म कर देती है? नहीं बेटा, पूरा नहीं खत्म करती, ठीक है। ड्रैगन फ्लाई किसको खत्म करता है? मॉस्किटो को खत्म करता है। क्या सारे मॉस्किटो को मार के खत्म कर देता है? नहीं सर, पूरे को तो मार के नहीं खत्म करता। एक और पैथोजन देखो, सॉरी एक और यहाँ पे माइक्रोब देखो जो हमारे हेल्प करता है, that is called Bacillus thuringiensis. अब समझो ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस कैसे हमारी मदद कर रहा है, कैसे वो बायोकंट्रोल एजेंट की तरह यूज हो रहा है। कंसेप्ट समझो, हमको मिलते हैं पैकेट मार्केट में, क्या मिलते हैं? बेसिलस बीटी के क्या मिलते हैं? पैकेट मिलते हैं इस तरीके के, ये क्या है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस के पैकेट है और इन पैकेटों में इसका क्या है, स्पोर है। इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया का क्या है, बैक्टीरिया का क्या है, स्पोर है। तो बैक्टीरिया स्पोर स्टेज में पैकेट्स में मिलते हैं, हम उनको घर पे लाके उसको स्पोर को बाहर निकाल के पानी के साथ मिक्स कर लेते हैं और उनको स्प्रे कर देते हैं किस पे, प्लांट पे। क्या आपने केमिकल स्प्रे किया? नहीं सर, हमने केमिकल स्प्रे नहीं किया, आपने अभी तो बताया हम बैक्टीरिया के स्पोर को ले रहे हैं। सही है, ठीक है, आपने बैक्टीरिया के स्पोर को ले लिया, अच्छी बात है, पानी में मिलाया और पौधों पे डाल दिया। अब ये बैक्टीरिया के स्पोर क्या करेंगे, ये स्पोर किल करेंगे larva of butterfly and insect. जो अदर इंसेक्ट हैं जो उस फसल को नुकसान करेंगे, ये जो बैक्टीरिया है ये उन इंसेक्ट को, उन पर्टिकुलर बटरफ्लाई के इंसेक्ट को, इंसेक्ट बटरफ्लाई के लार्वा को, कैटरपिलर को और पर्टिकुलर इंसेक्ट को खत्म करेंगे, उनके डैमेज को, गट को डैमेज कर देते हैं। और आपने क्या देखा, इस तरीके से बीटी के थ्रू, बेसिलस थुरिंजिएंसिस के थ्रू आपने अदर इंसेक्ट को मारा। क्या ये बीटी ऑर्गेनिज्म था, कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म था? यस सर, वो लिविंग ऑर्गेनिज्म था। तो हम इसको बायोकंट्रोल एजेंट बोल सकते हैं? यस सर, हम इसको बोल सकते हैं। इतना समझ में आया? बढ़िए फिर आगे की तरफ। और एग्जांपल देखिए, ट्राइकोडर्मा जो एक फंगस है और ये कहां पे प्रेजेंट होती है, रूट इकोसिस्टम में, हायर प्लांट के रूट इकोसिस्टम में प्रेजेंट रहती है। वहां पे वो हार्मफुल इंसेक्ट को किल करती रहती है, हार्मफुल इंसेक्ट की ग्रोथ नहीं होने देती, जिससे वो पर्टिकुलर जो प्लांट है वो क्या होते हैं, काफी दिन तक सर्वाइव कर पाते हैं। ठीक है, तो ये ट्राइकोडर्मा हमने बात की, ट्राइकोडर्मा जो कि एक फंगस है और वो अदर प्लांट के रूट्स को प्रिजर्व करती है। इसी तरीके से एक बैकुलो वायरस है जो क्या करता है, किल करता है कुछ स्पेसिफिक इंसेक्ट को। अच्छा, ये बहुत बड़ी बात चीज है कि आप, आपने जो पर्टिकुलर एजेंट डाला ना वो पर्टिकुलर मेंबर को ही किल करे, दूसरों को डिस्टर्ब ना करे, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। ऐसी चीजों को बोलते हैं नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड। आप पूछोगे सर इससे फायदा क्या है? बेटा फायदा वहां पे जहां पे आप देखोगे कि इकोलॉजी का बहुत ही सेंसिटिव एरिया है, कुछ इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया है जहां पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ही कैसी है, बहुत ही कम बची है और वो मेंबर वहीं बचे हैं। अब वहां पे आप ऐसे मेंबर को इंट्रोड्यूस कर दो जो चलो बायोलॉजिकल एजेंट है मगर दूसरों दूसरों को मार दे तो दिक्कत हो जाएगी। हमको ऐसे मेंबर बायोकंट्रोल एजेंट भी ऐसे यूज करने जो बस हम जिसको चाह रहे हैं बस उसको ही किल करे। तो देखो जैसे इनको बोलते हैं हम नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड, ये क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस, ये दूसरों को हार्म नहीं करेगा, ये फिश को हार्म नहीं करेगा, मैमल को हार्म नहीं करेगा, बर्ड को हार्म नहीं करेगा, इंसेक्ट को हार्म नहीं करेगा। ये पर्टिकुलर हार्मफुल स्पेसिफिक जो हमारा स्पेसिफिक अगर माइक्रोब है, जो पैथोजेनिक है, जो हमारी फसल को नुकसान कर रहा है, बस उसी को मारेगा। इसी तरीके से वैकुलोवायरस, ये भी पर्टिकुलर स्पेसिफिक मेंबर को ही किल करता है। तो ऐसे जो ऑर्गेनिज्म है इनको, या फिर ऐसे जो हमारे बायोकंट्रोल एजेंट है इनको हम यूज करते हैं इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया में, वो एरिया जो हमारे काफी सेंसिटिव एरिया है जहां पे हमको काफी सारी चीजें बचा के रखनी है। आ रहा है समझ में? Is it clear? Very good. चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला हम देखते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग हमने बात की। अब ऑर्गेनिक फार्मिंग फार्मिंग में आप यूज करते हो बायो फर्टिलाइजर। तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा भाई बायो फर्टिलाइजर क्या है? तो बेटा समझो, बायो फर्टिलाइजर में आप बैक्टीरिया को, साइनोबैक्टीरिया को या फिर फंगस को रखते हो जो क्या करते हैं, सॉइल फर्टिलिटी को मेंटेन करके रखते हैं, सॉइल फर्टिलिटी को बढ़ाते रहते हैं।
समझ रहे हो इस बात को? बायोफर्टिलाइजर क्या है? ऑर्गेनिज्म है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है। कौन कौन है सर? बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया है, फंगस है। ये क्या करते हैं सर? ये बेटा नाइट्रोजन के लेवल को बढ़ाते हैं, ये फॉस्फोरस के लेवल को बढ़ाते हैं। नाइट्रोजन फॉस्फोरस काफी इंपॉर्टेंट है प्लांट की ग्रोथ के लिए, तो उनकी क्वालिटी को और इनरिच करते हैं। तो सर क्या ये सॉइल फर्टिलिटी को इंक्रीज कर रहे हैं? यस बेटा, यस। और इनकी दो कैटेगरी है, एक है नाइट्रोजन फिक्सेशन जो नाइट्रोजन के लेवल को बढ़ाएंगे, एक फास्फोरस एब्जॉर्प्शन को बढ़ाएंगे, फास्फोरस के लेवल को बढ़ाएंगे। दो कैटेगरी है। नाइट्रोजन फिक्सेशन में साइनोबैक्टीरिया और बैक्टीरिया आएंगे, जबकि फास्फोरस बढ़ाने वाले में माइक्रोराइजा आएंगे। पहले चलो हम बैक्टीरिया साइनोबैक्टीरिया की बात कर लेते हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में इन्वॉल्व है। देखो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को अमोनियम आयन में बदलना, ये क्या कहलाता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन कहलाता है। और इसको करने के लिए बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया बेस्ट कैंडिडेट है हमारे नेचर के। सबसे जो प्रबल दावेदार है ना वो कौन है? बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए। अब यहां पे ये समझो कि जो बैक्टीरिया है, ये जो साइनोबैक्टीरिया है, इनमें दो तरीके से काम करते हैं, एक ये सिम्बायोट की तरह काम करेंगे या फिर ये फ्री लिविंग की तरह काम करेंगे। सिम्बायोट की तरीके से कहां काम करते हैं? फॉर एग्जाम्पल राइजोबियम और फ्रैंकिया, ये लेग्यूम में और ये नॉन लेग्यूमिनस प्लांट में मिलेंगे, राइट। तो राइजोबियम और फ्रैंकिया क्या है? ये सिम्बायोटिक बैक्टीरियल मेंबर है और ये एनुलस में मिलते हैं, जो कि एक नॉन लेग्यूमिनस कंडीशन को शो कर रहा है। तो ये सिम्बायोट बैक्टीरिया हो गए। यहाँ पे कुछ साइनोबैक्टीरिया भी हैं, जैसे कोलरॉइड रूट ऑफ साइकस में मिलते हैं, लाइकेंस में मिलते हैं, फर्न लाइक एजुला की लीफ में मिलते हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं? साइनोबैक्टीरिया जो सिम्बायोटिक कंडीशन को एक बार को शो करते हैं। Is it clear? आगे देखो कुछ फ्री लिविंग मेंबर भी हैं, फॉर एग्जांपल एजोटोबैक्टर एजोस्पाइरिलम, ये फ्री लिविंग मेंबर है, नाइट्रोजन फिक्सेशन में फ्री लिविंग। ये सिम्बायोटिक, सिम्बायोटिक फ्री लिविंग का मतलब पता है, सिम्बायोट जो किसी के साथ रह के काम करें, जैसे रूट लेग्यूम के जो रूट्स है ना उनके साथ काम करें मिलके, और फ्री लिविंग वाले खूब मस्ती में अपने घूम रहे हैं, है ना, मस्ती में बस्ती में घूम रहे हैं, वो कहां पे? सॉइल में अपने मस्त घूम रहे हैं, उनको मतलब नहीं है किसी के साथ। हाँ, मगर नाइट्रोजन फिक्सेशन वो फिर भी कर रहे हैं, सही है। तो ये आपके क्या हो गए? एजोटोबैक्टर एजोस्पाइरिलम। नेक्स्ट देखो साइनोबैक्टीरिया में यहाँ पे फॉर एग्जांपल नॉस्टॉक एनाबीना और ऑसिलेरिया, ये राइस फील्ड में आपको देखने को मिलेंगे, फ्री लिविंग कंडीशन ये भी शो करते हैं। तो आपने इन मेंबर की बात की जो नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रहे हैं, जो सॉइल में नाइट्रोजन के लेवल को बढ़ा रहे हैं। Is it clear? आगे चलो समझो माइकोराइजा की। माइकोराइजा क्या करते हैं बेटा? ये माइकोराइजा क्या करते हैं? ये फॉस्फोरस के लेवल को बढ़ाते हैं और उसके एब्जॉर्प्शन में मदद करते हैं। माइकोराइजा कहीं ना कहीं क्या है? सिम्बायोटिक एसोसिएशन है फंगस और रूट ऑफ हायर प्लांट का। ये हायर प्लांट की मान लीजिए रूट है और यहाँ पे आपको कुछ फंगस मिल जाएंगे और वो फंगस क्या है? स्पेसिफिक फंगस, वो ग्लोमस जीनस से बिलोंग करते हैं। वो जिस जीनस से बिलोंग करेंगे वो कौन है? ग्लोमस। तो ये क्या है, यहाँ पे फंगस के हाइफी ग्रो कर जाते हैं और इनका आप रोल समझ लो ये करते क्या है। पहला इंपॉर्टेंट रोल जो मैं बता रहा था कि ये फॉस्फोरस के एब्जॉर्प्शन में इन्वॉल्व होते हैं, राइट। ये मिनरल एब्जॉर्प्शन करवाते हैं स्पेसिफिकली फास्फोरस के रेस्पेक्ट में। और भी कई सारे काम है, ये प्रोटेक्ट करते हैं सूखे से, ड्रॉट वाली कंडीशन से, प्रोटेक्ट करते हैं सैलिनिटी से, हाई सॉल्ट कंडीशन से, ये प्रोटेक्ट करते हैं रूट बॉर्न पैथोजन से। तो एक काम नहीं है, कई सारे काम है, इसीलिए इनको क्या बोल रहे हैं, सिम्बायोट, कि ये प्लांट को मदद कर रहे हैं, प्लांट इनको रहने के लिए जगह दे रहा है, तो दोनों का काम चल रहा है और दोनों बेनिफिट ले रहे हैं। ऐसे कंडीशन में हम सिम्बायोट बोलेंगे। फ्री लिविंग, जहां पे कोई मतलब नहीं, अपन को नाइट्रोजन फिक्सेशन करना है, कर देगा अपन, इस तरीके की कंडीशन। सिम्बायोट किसी के साथ रह के वो काम करेंगे, ठीक है। तो ये बात होगी माइकोराइजा की। तो यहां पे बच्चों हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। मुझे उम्मीद है आपने इस चैप्टर को बहुत आसानी से समझ लिया होगा और चीजों को नोटिस भी कर लिया होगा। अलग-अलग तरीके से पढ़ने से यही होता है कि आपका रिवीजन मल्टीपल डायरेक्शन से हो जाता है। हो सकता है आपकी जो नॉर्मल रीडिंग में चीज ना हिट कर रही हो वो यहां पे हिट कर जाएगी। बच्चों याद रखना, एग्जाम से इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है आपकी लाइफ में। इस बात को याद रखोगे जीवन में सक्सेस मिल जाएगी, ठीक है। एग्जाम से इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है। Revision, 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 revision is the key. याद रखना ये बात कि रिवीजन किया और मल्टीपल तरीके से रिवीजन करते रहो। mind map सीरीज चल रही है, mind map से रिवीजन कर लिया। पॉडकास्ट सीरीज चल रही है, पॉडकास्ट सीरीज से रिवीजन कर लिया। परिवर्तन चल रहा है बहुत डिटेल में, परिवर्तन सीरीज से रिवीजन कर लिया, क्योंकि वो आपको हेल्प करेगा अलग-अलग तरीके से चीजों को समझने में। कभी-कभी एक नॉर्मल तरीका नहीं समझ में आता, दूसरे तरीके से कोई समझाता है, फिर समझ में आ जाता है, राइट। तो इस तरीके से हमारा आज का ये जो mind map सेशन है ये खत्म होता है। मैं फिर भी आपको यहाँ पे एक बार पूरे चैप्टर को क्या कर देता हूं, पूरे चैप्टर को एक बार और समराइज कर देता हूं। क्लियर है? इस पूरे चैप्टर को मैं क्या करता हूं, एक बार और समराइज कर देता हूं। देखिए सबसे पहले हमने बात की थी MICROBES IN HUMAN WELFARE में माइक्रोब क्या होते हैं, देन हमने हाउस होल्ड प्रोडक्ट में देखा कि कैसे कर्ड में, प्रोबायोटिक में, फर्मेंटेड प्रोडक्ट में, चीज में ये इन्वॉल्व होते हैं, राइट। फिर हमने इंडस्ट्री में देखा अल्कोहलिक बेवरेज बनाने में, एंटीबायोटिक बनाने में, एंजाइम, एसिड, बायोएक्टिव मॉलिक्यूल में, बायोएक्टिव मॉलिक्यूल में भी हमने स्पेसिफिक मेंबर को बात किया था। एथेनॉल में हमने यहाँ पे ग्रेन से बनती है बियर और ग्रेप से बनती है वाइन, और बियर से बना सकते हो विस्की, वाइन से बना सकते हो ब्रांडी, ये हमने बात की थी, इंपॉर्टेंट, राइट। यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातों को थोड़ा सा गौर कर लो। एंटीबायोटिक हमने देखी थी, एंटीबायोटिक की डिस्कवरी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की है, राइट। यहाँ पे एमेंसलिज्म का फिनोमेना काम करता है। पेनिसिलिन एक रिलीज होती है किससे, इस पर्टिकुलर फंगस से, जो बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देती है। फ्लेमिंग, फ्लेमिंग ये बात नहीं बता पाए थे कि ये एंटीबायोटिक का ही तरह काम करती है। फिर बाद में Ernest Chain and Howard Florey ने बताया कि भाई एंटीबायोटिक यूज होती है कैसे, डिसीज जो कॉजिंग माइक्रोब है उनको रोकने के लिए। फिर हमने एंजाइम में जाइमेज, पेक्टिएज, लाइपेज और स्ट्रेप्टोकाइनेज देखा। स्ट्रेप्टोकाइनेज को थोड़ा सा ध्यान से याद रखना क्योंकि ये क्लॉट बस्टर की तरह काम कर रहा है। फिर एसिड में lactic acid, butyric acid, acetic acid की बात की। स्टेटिन बेटा क्या कहलाते हैं, स्टेटिन मैंने मेंशन किया था कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट है, और साइक्लोस्पोरिन ए की बात की थी, साइक्लोस्पोरिन ए इम्यूनोसप्रेसिव नेचर शो करता है, राइट। फिर हमने डिस्कशन किया इसके आगे सीवेज ट्रीटमेंट में, सीवेज समझा, सीवेज ट्रीटमेंट घर से कैसे ट्रीटमेंट, घर से जो वेस्ट निकल रहा है वो सीवेज कहला रहा है, और वो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में कैसे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी मैनर में वो ट्रीट हो रहा है। फिर यहाँ पे कंसेप्ट ऑफ बायोडी भी बताया, इसमें बस इतना याद रखना, जितनी ज्यादा बीओडी है उतना ही ज्यादा पॉल्यूशन होगा।
वीओडी जितनी ज्यादा पॉल्यूशन भी उतना ही ज्यादा। आगे देखो बायोगैस प्लांट की बात की, बायोगैस प्लांट में हमने मेंशन किया कि इसकी साइज कैसा होता है और उसमें मटेरियल बहुत मैटर करता है कि सेल्यूलोज रिच कंडीशन है तो आप क्या देखोगे वहां पे पर्टिकुलर टाइप की गैस मैथेन ज्यादा बनेगी। इसके पूरे स्ट्रक्चर को बताया मैंने, मेंशन किया बायोगैस, बायोगैस किससे, किसने प्रोड्यूस किए थे या किसने डेवलप किए थे, तो केवीआईसी और आईएआरआई इसमें इन्वॉल्व थे, राइट। देन हमने डिस्कशन किया ऑर्गेनिक फार्मिंग की। ऑर्गेनिक फार्मिंग में हमने बताया देसी वैरायटी यूज होंगी, बायो फर्टिलाइजर यूज होंगे जो अगले पेज पे डिस्कस किए, बायो कंट्रोल एजेंट होंगे। बायो कंट्रोल एजेंट में ladybird, dragon fly, bacillus, trichoderma और वैकुलोवायरस एंड कुछ और मेंबर भी मैंने मेंशन किए थे वो यूज होते हैं। यहाँ पे मैंने मेंशन किया था नैरो स्पेक्ट्रम पेस्टिसाइड क्या होते हैं जो स्पेसिफिकली किसी पर्टिकुलर मेंबर को किल कर रहे हैं। फिर आपने बायो फर्टिलाइजर देखा, बायो फर्टिलाइजर में नाइट्रोजन के लेवल को बढ़ाने वाले मेंबर हैं, फास्फोरस के लेवल को बढ़ाने वाले मेंबर हैं। इसमें बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया है जो कि फ्री लिविंग और सिम्बायोटिक मैनर में रहते हैं, माइकोराइजर रूट के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन बना के रखते हैं और फास्फोरस के लेवल को तो बढ़ाते ही हैं, अदर एक्टिविटी भी परफॉर्म करते हैं। तो इस तरीके से हमने पूरे चैप्टर को रिवाइज भी कर लिया, ठीक है। मुझे उम्मीद है ये सेशन आपको जरूर मदद कर रहे होंगे। अगर आपको हेल्प मिल रही है, हमको और प्रोत्साहन देने के लिए अच्छे अच्छे अपने कमेंट करिए, सेशन को लाइक करिए, सेशन को शेयर भी करिएगा और इसी तरीके की इंफॉर्मेशनल वीडियो के साथ लिए आप जुड़े रहिए sankalp भारत के साथ। मिलते हैं अगले सेशन में। Bye bye, take care, thank you so much.